नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. में हूं आपके साथ राजमोहन तिवारी। बिहार एसएससी प्रथम इंटर स्तरीय जो बहाली है 2014 में आई थी, लेकिन आज 2021 हो गया है। अभ्यर्थी अभी भी इस परीक्षा के समापन का ही इंतजार कर रहे हैं। लगातार इसको लेकर आवाज़ भी उठा रहे हैं कि मेंस परीक्षा का रिजल्ट आने के बाद, जो कि फरवरी में आया, उसके बाद टाइपिंग, शॉर्ट हैंड और जो फिजिकल का टेस्ट लिया जाना है, आखिर कब लिया जाएगा। इस संबंध में जब अभ्यर्थियों ने लगातार अपनी आवाज़ बुलंद की, ट्विटर पर इसको लेकर ट्रेंड कराया, तो 18 जून को बिहार एसएससी ने एक Notice जारी किया। ये Notice पूरी जानकारी से ज़्यादा एक लॉलीपॉप नज़र आता है छात्र नेता दिलीप को। उनका कहना है कि इस Notice में इस बात का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया है कि ये जो परीक्षाएं बाकी हैं टाइपिंग, शॉर्ट हैंड और फिजिकल की, वो कब ली जाएंगी। इस Notice में इसका कहीं भी जिक्र नहीं है, केवल ये बता दिया गया है कि कौन से फॉन्ट का इस्तेमाल होगा, गति क्या होगी, यानी कि कितने वर्ड पर मिनट की Typing Test आपके लिए जाएंगे हिंदी और इंग्लिश में। तो ऐसे ही छोटे मोटे जानकारी देकर एक लॉलीपॉप धराकर अभ्यर्थियों की आवाज़ को दबाने की कोशिश की गई है, जबकि अभ्यर्थियों की ये मांग है कि इस बहाली को जल्द से जल्द संपन्न किया जाए ताकि अगली बहाली आ सके। पिछले सात साल से बिहार एसएससी ने कोई भी बहाली नहीं दी है। इसी संबंध में क्या कुछ कह रहे हैं छात्र नेता दिलीप, पहले आप उन्हें सुन लीजिए।
दोस्तों, कल 18 जून को ट्विटर पे ज़बरदस्त आंदोलन हुआ, जिसके बाद BSSC ने एक Notice जारी किया जो टाइपिंग से संबंधित है। और ये आंदोलन का ही असर हुआ कि BSSC दबाव में आकर एक Notice जारी करती है। लेकिन BSSC द्वारा जारी किया गया ये Notice सिर्फ और सिर्फ बिहार के छात्र छात्राओं को एक लॉलीपॉप थमाया गया है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि टाइपिंग के बारे में दे दिया गया है कि कितना स्पीड होगा, लेकिन इसमें एरर क्या होगा ये नहीं दिया गया। टाइपिंग कब से शुरू होगी उसकी तिथि नहीं दी गई है, कोई भी संभावित तिथि नहीं दी गई है, और सिर्फ टाइपिंग का स्पीड दिया गया है। और इस स्पीड की मांग को लेके पहले भी दो चार बार आंदोलन हो चुका था। और BSSC ने कल जब ट्विटर पे देखा कि छात्रों का आक्रोश बहुत ज़्यादा है, हजारों छात्र छात्राएं ट्वीट कर रहे हैं, उसके बाद टाइपिंग से संबंधित ये Notice जारी किया शाम में कल। लेकिन BSSC फिर एक बार छात्रों को गुमराह कर रही है। हमारा जो डिमांड है कि इस बहाली को जल्द पूरा कीजिए, टाइम पास मत कीजिए। लेकिन ये बार बार टाइम पास वाली बात हो जाती है। जब आंदोलन होता है या आंदोलन की बात होती है तो कोई Notice जारी कर दिया जाता है, और ये Notice भी आधा अधूरा है। टाइपिंग का स्पीड आप दे दिए हैं, लेकिन एरर क्या होगा ये नहीं दिए हैं, कब से टाइपिंग स्टार्ट होगा ये नहीं दिया गया है। तो BSSC को इस Notice के साथ ही देना चाहिए था ना कि कब से टाइपिंग स्टार्ट होगा, कब से टाइपिंग की परीक्षा होगी, ये देना चाहिए था। उसके बाद कब तक ये रिजल्ट फाइनल होगा इस बारे में कोई सूचना नहीं दी गई। नई वैकेंसी कब आएगी इस बारे में कुछ नहीं कहा है BSSC ने। और फिर एक दो दिन बाद अखबारों में छपा देगी कि अगले महीने जुलाई में नई वैकेंसी आएगी। तो ये हम 2018 से सुनते आ रहे हैं कि हर माह छपा दिया जाता है कि अगले माह नई वैकेंसी आएगी। तो हमारा जो डिमांड है कि BSSC CGL 3 यानी सचिवालय सहायक द्वितीय इंटर स्तरीय बहाली में जो वैकेंसी है उसको जल्द निकाला जाए और प्रथम इंटर स्तरीय बहाली को जल्द पूरा किया जाए। तो BSSC इस तरह से छात्रों को गुमराह ना करे, ठगने का काम ना करे और जल्द इस पर कोई Notice जारी करे, जल्द इस पर डिसीजन ले कि नई वैकेंसी वो कब तक निकाल रहे हैं और इस पुरानी वैकेंसी 2014 की वैकेंसी को कब तक पूरा करेंगे। इन लोगों को शर्म नहीं आती है कि सात साल पूरा हो गया, सात साल के बाद न तो वैकेंसी पूरा हुआ और न ही सात साल के बाद कोई नई वैकेंसी आई है। तो इन लोगों को शर्म आनी चाहिए और छात्रों को गुमराह करना बंद करे BSSC, वरना बिहार के छात्र जिस दिन अपना आपा खो देंगे, धैर्य खो देंगे, तो उस दिन इन लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो हम पुनः आग्रह कर रहे हैं BSSC से कि आप Notice जारी कीजिए कि कब तक ये प्रथम इंटर स्तरीय बहाली पूरा कीजिएगा और नई वैकेंसी कब दीजिएगा।
तो जैसा कि आप अभी सुन रहे थे छात्र नेता दिलीप को, जिनका ये मानना है कि ये Notice अधूरा है और अभ्यर्थियों के लिए एक लॉलीपॉप है, जो बिहार एसएससी हमेशा ऐसे ही करता है, वो कभी भी पूर्ण जानकारी नहीं देता। एक अभ्यर्थी इस बात को लेकर आवाज़ उठा रहे थे कि आखिर ये प्रक्रिया जो 2014 से चली आ रही है आखिर ख़त्म कब होगी, लेकिन आज भी जब बिहार एसएससी ने 18 जून को जो Notice जारी की, इसमें इसकी तारीख नहीं बताई कि आखिर ये परीक्षाएं टाइपिंग, शॉर्ट हैंड और फिजिकल की कब ली जाएंगी। केवल एक लॉलीपॉप के जरिए ये जानकारी दे दी गई कि किस फॉन्ट में आपका टाइपिंग होगा, क्या स्पीड होगी, बस इतना सा ही जानकारी दिया गया है। ये भी जानकारी हम चाहते थे, ये जानकारी हमें दी गई, लेकिन परीक्षा जल्द से जल्द संपन्न कराई जाए ताकि अगली वैकेंसी बिहार एसएससी जल्द से जल्द जारी करे। वो केवल और केवल भ्रामक खबरें चलाकर अभ्यर्थियों की आवाज़ दबाने की कोशिश कर रहा है, ऐसा कहना है छात्र नेता दिलीप का। अब बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।